नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का अग्रिम एमपीपीएससी एकेडमी के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। और आज हम बात करेंगे कक्षा छठवीं की NCERT. आज हम बात करेंगे कक्षा छठवीं की कक्षा छठवीं की NCERT NCERT कक्षा छठवीं की NCERT साइंस विषय की, कक्षा छठवीं की NCERT साइंस साइंस विषय की। ठीक है दोस्तों, एक ही वीडियो में पूरी NCERT कवर करने की कोशिश करेंगे, तो आप लोग इत्मीनान से सुनते चलिएगा और थोड़ा सा पेशेंस बनाए रखिएगा। वीडियो थोड़ा सा लंबा हो सकता है, इसलिए ध्यान में रखेंगे आप लोग और केवल सुनते चलेंगे। और मैं इस वीडियो में थोड़ा सा इनोवेशन करके लाया हूँ और इसमें पीपीटी फॉर्म में जो है तो पूरे एक से लेकर के है ना सोलह अध्याय तक पूरा एक साथ कवर करने की कोशिश करेंगे। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं, शुरू करते हैं। NCERT विज्ञान विषय की कक्षा छठवीं की NCERT चैप्टर नंबर फर्स्ट है हमारा, भोजन यह कहाँ से आता है। भोजन यह कहाँ से आता है। तो चलिए दोस्तों, इस पाठ में हम क्या सीखेंगे? हम सीखेंगे हम सीखेंगे भोजन के संघटक, भोजन के संघटक और भोजन सामग्री के स्रोत, पदार्थों से मिलने वाला भोजन, सॉरी दोस्तों, पादपों से मिलने वाला भोजन, जंतुओं से मिलने वाला भोजन और पोषण विधियां। तो क्या क्या सीखेंगे? एक तो भोजन के संघटक, कंपोनेंट्स ऑफ फूड, दूसरा सोर्स क्या है, भोजन सामग्री के सोर्स क्या है, है ना, प्लांट से मिलने वाले भोजन और एनिमल से मिलने वाले भोजन और पोषण की विधियां। तो इन सभी को हम थोड़ा सा देखने की कोशिश करेंगे, सीखने की कोशिश करेंगे। ठीक है दोस्तों, आगे चलते हैं। तो सबसे पहले है भोजन। भोजन क्या है दोस्तों? हर जीव को दैनिक क्रियाकलाप के लिए ऊर्जा की आवश्यकता होती है। हर जीव को दैनिक क्रियाकलाप के लिए क्या होती है? ऊर्जा की जरूरत पड़ती है। हर जीव को दैनिक क्रियाकलापों के लिए, मतलब रोज के कार्यों के लिए क्या है दोस्तों, ऊर्जा की आवश्यकता पड़ती है, ऊर्जा की जरूरत पड़ती है।
जीवों को वृद्धि और मरम्मत करने के लिए भी विभिन्न पदार्थों की जरूरत पड़ती है। और जीवों को वृद्धि और मरम्मत करने के लिए भी क्या करते हैं, अलग अलग पदार्थों की जरूरत होती है। जीवों को यह ऊर्जा और जरूरी पदार्थ भोजन से मिलता है। तो ये जो दैनिक क्रियाकलापों के लिए जो ऊर्जा की जरूरत होती है और जो जीवों की वृद्धि और मरम्मत करने के लिए भी है ना अलग अलग पदार्थों की जरूरत होती है, वो भी क्या होता है, हमें भोजन से मिलता है। जीवों को यह ऊर्जा और जरूरी पदार्थ क्या होते हैं, भोजन से प्राप्त होते हैं। ठीक है दोस्तों, आगे चलते हैं। भोजन के बाद है भोजन के संघटक। भोजन के संघटक तो किसी भी भोजन को पकाने के लिए जिन चीज़ों का इस्तेमाल किया जाता है, किसी भी भोजन को पकाने के लिए जिन चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं उन्हें उस भोजन का संघटक कहते हैं। उनको क्या कहेंगे, उस भोजन का संघटक कहेंगे। तो किसी भी भोजन को पकाने के लिए जिन चीज़ों का इस्तेमाल किया जाता है, जैसे चावल को पकाने के लिए चावल और पानी है ना का इस्तेमाल करते हैं और उसको गर्म करते हैं। तो इस तरह से चावल को पकाने के लिए चावल और पानी, तो चावल और पानी क्या है, उस भोजन के क्या हो जाएंगे, संघटक हो जाएंगे। ठीक है दोस्तों, तो किसी भी खाद्य पदार्थ को बनाने के लिए दो या दो से अधिक संघटकों की जरूरत पड़ती है। कोई भी खाद्य पदार्थ हो, खाने वाला पदार्थ हो, उसको बनाने के लिए हमें क्या होगा, दो या दो से अधिक संघटकों की जरूरत पड़ेगी। तो भोजन के संघटक में हमने क्या देख लिया, हमने देखा कि किसी भी भोजन को पकाने के लिए जिन चीज़ों का इस्तेमाल किया जाता है उन्हें भोजन का संघटक कहते हैं। किसी भी खाद्य पदार्थ को बनाने के लिए दो या दो से अधिक संघटकों की जरूरत पड़ती है। तो खाद्य पदार्थ को बनाने के लिए हमको या तो दो या दो से अधिक संघटकों की जरूरत पड़ेगी। सब्जी बनाने के लिए सब्जियां, पानी, नमक और मसाले की जरूरत पड़ती है। सब्जी बनाने के लिए हमको क्या करता, क्या किसकी जरूरत होती है, सब्जियों की, पानी की, नमक और मसालों की जरूरत पड़ती है। तो इसीलिए सब्जी के संघटक क्या हो जाएंगे, सब्जियां, पानी, नमक और मसाले हो जाएंगे। सब्जी के संघटक क्या हो जाएंगे, सब्जियां, पानी, नमक और मसाले हो जाएंगे। ठीक है दोस्तों, आगे चलते हैं। भोजन सामग्री के स्रोत, मतलब भोजन सामग्री हमको प्राप्त कहाँ से होती है, मिलती कहाँ से है। तो भोजन सामग्री हमें मुख्य रूप से जंतुओं और पादपों से प्राप्त होती है। भोजन सामग्री हमको मुख्य रूप से किससे, जंतुओं से और पौधों से प्राप्त होती है। तो पादपों से चावल, गेहूं, सब्जी, फल आदि मिलता है। तो पादपों से क्या होता है, चावल मिलता है, गेहूं मिलता है, है ना, सब्जियां मिलती हैं और फल मिलते हैं। ये सामग्री पादप के विभिन्न अंगों से मिलती है, विभिन्न अंगों से मिलती है। और ये सभी सामग्रियां क्या है, पौधे के अलग अलग अंगों से प्राप्त होती हैं। ठीक है दोस्तों, आगे चलते हैं। जैसे जड़ से, पादपों से मिलने वाला भोजन, जैसे जड़ से हमको क्या मिलेगा, पादपों के अंगों से हमको कौन कौन सी चीजें, जैसे जड़, तना, पत्ती, इन सबसे क्या क्या मिलता है ये देख लेते हैं। तो जड़ क्या है दोस्तों, जड़ से हमें कई पौधों की जड़ों को हम क्या करते हैं, खाते हैं। हम कई पौधों की जड़ों को खाते हैं। हम कई पौधों की क्या करते हैं, जड़ को खाते हैं। जैसे मूली की जड़ खाते हैं, है ना, गाजर जड़ है, है ना, चुकंदर की जड़ का क्या करते हैं, भोजन के रूप में इस्तेमाल करते हैं। तना क्या है? हम कई पौधों के तने को खाते हैं। हम क्या करते हैं? कई पौधों के तने को खाते हैं, जैसे आलू, अदरक, शकरकंद, प्याज। जैसे आलू, अदरक, शकरकंद, प्याज। पत्ती क्या है? कई पौधों की पत्तियों में, पत्तियों से साग बनाई जाती है। कई पौधों की पत्तियों से क्या बनाई जाती है? साग बनाई जाती है, मतलब सब्जी बनाते हैं। जैसे पालक हो गई, सरसों हो गई, चौलाई हो गई, इनसे क्या करते हैं? ये पत्तियां हैं पौधों की, लेकिन इनसे क्या करते हैं? साग बनाते हैं, मतलब सब्जी बनाते हैं। तो पादप जड़ से क्या मिला हमको? जड़ में मूली, गाजर, चकुंदर याद, चुकंदर याद रखेंगे। तने में क्या रखेंगे? आलू, अदरक, शकरकंद, प्याज याद रखेंगे। और पत्ती में क्या करेंगे? पालक, सरसों, चौलाई याद रखेंगे। ठीक है दोस्तों, आगे चलते हैं। फल, फल कई फलों को की सब्जी बनती है। कई फलों की क्या होती है? सब्जी बनती है। तो कई फलों को कच्चा भी खाते हैं। तो कई फलों की क्या करते हैं? सब्जी बनाते हैं और कई फलों को कच्चा भी खाया जाता है। उदाहरण के रूप में आम, अमरूद, सेब, नारंगी आदि को कच्चा खाते हैं। आम को, अमरूद को, सेब को, नारंगी को, इन सबको क्या करते हैं? कच्चा खाते हैं। जबकि कद्दू, लौकी, भिंडी, बैगन, टमाटर आदि को सब्जी बनाते हैं। आदि की क्या करते हैं? सब्जी बनाते हैं और उसको तब इस्तेमाल करते हैं। तो इस तरह से फल क्या हो गए? कुछ फल हैं जैसे आम, अमरूद, सेब और नारंगी, इन सबको कच्चा खाते हैं। तो कच्चा जिसको खाते हैं तो उनको फल कहेंगे, और जिनको क्या करते हैं? पका करके खाते हैं, तो वो क्या हो जाएंगी? सब्जियां हो जाएंगी, सब्जी बनाते हैं। इसी तरह से बीज, चावल और रोटी हमारे भोजन का मुख्य अंश है। जैसे चावल हो गया है ना, रोटी हो गई, ये क्या है? हमारे भोजन के प्रमुख क्या हैं? अंश होते हैं, है ना। हम क्या करते हैं? चावल और रोटी तो भोजन में लेते ही हैं। तो चावल धान के बीजों से मिलता है। चावल क्या होता है? धान के बीजों से मिलता है। और रोटी के लिए हम गेहूं के बीजों का इस्तेमाल करते हैं। तो रोटी के लिए क्या करते हैं? गेहूं के बीजों का इस्तेमाल करते हैं। दाल बनाने के लिए भी बीजों का इस्तेमाल होता है। दाल बनाने के लिए भी हम क्या करते हैं? बीजों का इस्तेमाल करते हैं। कई बीजों से तेल निकाला जाता है। कई बीजों से हम क्या करते हैं? तेल निकालते हैं। चीनी गन्ने तथा गन्ने और चुकंदर से बन, बनती है। चीनी जैसे गन्ने और चुकंदर से चीनी बनती है। चाय और काफ़ी, चाय की पत्तियों से चाय बनती है। चाय की पत्तियों से क्या होता है? चाय बनती है। चाय की पत्तियों से चाय बनती है। काफ़ी की फलियों से काफ़ी बनती है। और काफ़ी की फलियों से क्या बनता है? काफ़ी बनती है। मसाले क्या होते हैं? पौधों से हमें कई प्रकार के मसाले मिलते हैं। पौधों से हमको क्या होते हैं? कई प्रकार के मसाले मिलते हैं। जैसे काली मिर्च पौधों से मिलती है, है ना, मिर्च पौधों से मिलती है, अदरक पौधों से मिलती है।
तो पौधे से हमें कई प्रकार के मसाले मिलते हैं, जैसे काली मिर्च मिर्च, अदरक, इलायची, लौंग, हल्दी, धनिया, ये सब क्या होते हैं, हमें पौधों से मिलते हैं। तो काली मिर्च मिर्च, अदरक, इलायची, लौंग, हल्दी, धनिया, ये क्या है, मसाले हैं, जो हमें कहाँ से मिलते हैं, पौधों से मिलते हैं। आगे चलते हैं दोस्तों, अब जंतुओं से मिलने वाला भोजन देख लेते हैं। जंतुओं से हमको कौन कौन से भोजन मिलता है? तो जंतुओं से हमें दूध, मछली, मांस, शहद, जंतुओं से हमको मुख्यतः दूध, मछली, मांस और शहद मिलता है। भैंसों और गायों को दूध के लिए पालत पालते हैं। भैंस को और गाय को किस लिए पालते हैं? दूध के लिए पालते हैं। मुर्गी और बतख को अंडों और मांस के लिए पाला जाता है। मुर्गी और बतखों को क्या करते हैं? अंडों और मांस के लिए पालते हैं। बकरे को मांस के लिए पाला जाता है और बकरे को भी क्या करते हैं? मांस के लिए पालते हैं। अंडे और मांस से भरपूर प्रोटीन भी मिलता है और अंडे में और मांस में क्या होता है? भरपूर पूरी मात्रा में क्या होता है? प्रोटीन रहता है। तो बकरे को मांस के लिए पालते हैं, अंडे और मांस से क्या होता है? भरपूर मात्रा में प्रोटीन मिलता है। प्रोटीन मिलता है दोस्तों भरपूर मात्रा में, किससे? अंडे और मांस से। आगे शहद, मधुमक मधुमक्खी फूलों से मकरंद लेकर शहद बनाती हैं। मधुमक्खियां क्या करती हैं? फूलों से मकरंद लेकर के, फूलों से क्या करती हैं? उनका रस लेकर के उससे शहद बनाती हैं। शहद में क्या होता है? शर्करा रहती है, खनिज रहता है और एंजाइम रहते हैं। तो शहद में तीन चीजें रहती हैं, शर्करा, शक्कर है ना, खनिज और एंजाइम। आगे चलते हैं दोस्तों, आप देखिए पोषण की विधियां, पोषण की विधियां, न्यूट्रिशन मेथड, पोषण की विधियां, न्यूट्रिशन मेथड, पोषण की विधियां कौन कौन सी हैं दोस्तों? तो एक तो हो गई स्वपोषी ऑटोट्रॉफ्स और एक क्या हो गई परपोषी हेटेरोट्रॉफ्स। तो ऑटोट्रॉफ्स स्वपोषी, स्वपोषी का मतलब है दोस्तों कि ऐसा पोषण है ना जिसे प्राणी क्या करता है, स्वयं करता है। और परपोषी क्या होता है, भोजन के लिए दूसरे प्राणियों पर क्या होता है, निर्भर रहता है। जैसे स्वपोषी, जो जीव अपना भोजन खुद बनाते हैं, जो जीव अपना भोजन खुद बनाते हैं उन्हें स्वपोषी ऑटोट्रॉफ्स कहते हैं। जो जीव अपना भोजन खुद बनाते हैं उन्हें स्वपोषी कहते हैं, ऑटोट्रॉफ्स कहते हैं। हरे पौधे प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के द्वारा भोजन बनाते हैं और हरे पौधे क्या करते हैं, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के द्वारा भोजन बनाते हैं। इसलिए पौधे क्या होते हैं, स्वपोषी होते हैं। इसलिए पौधे क्या होते हैं दोस्तों, स्वपोषी होते हैं। हरे पौधे क्या होते हैं, स्वपोषी होते हैं। तो जो जीव अपना भोजन खुद बनाते हैं उन्हें स्वपोषी कहते हैं। हरे हरे पादप प्रकाश संश्लेषण की क्रिया द्वारा भोजन बनाते हैं, इस कारण जो पौधे होते हैं वो क्या हैं, स्वपोषी हैं, ऑटोट्रॉफ्स हैं। इसी तरह से परपोषी क्या है, जो जीव जो जीव अन्य जीव से भोजन लेते हैं, जो जीव क्या करते हैं, दूसरे जीवों से भोजन क्या करते हैं, लेते हैं, उन्हें परपोषी कहते हैं। जंतु क्या होते हैं, परपोषी होते हैं। चाहे जो भी जंतु हो, जंतु क्या होते हैं दोस्तों, परपोषी होते हैं। जंतु क्या होते हैं, परपोषी होते हैं, हेटेरोट्रॉपिक होते हैं, हेटेरोट्रॉप्स होते हैं। तो परपोषी तीन प्रकार के होते हैं, जो परपोषी होते हैं वो क्या होते हैं? तीन प्रकार के होते हैं। जो अपना भोजन क्या करते हैं? अन्य जीवों से लेते हैं। ऐसे जीव क्या होते हैं? तीन प्रकार के होते हैं, एक शाकाहारी, दूसरा मांसाहारी, तीसरा सर्वाहारी। शाकाहारी, मांसाहारी और सर्वाहारी। यहाँ पे परपोषी के प्रकार दे दिया है। परपोषी क्या होते हैं? तीन प्रकार के होते हैं, हर्बीवोरस, कार्निवोरस और ओमनीवोरस। हर्बीवोरस, कार्निवोरस, ओमनीवोरस, शाकाहारी, मांसाहारी, सर्वाहारी। ठीक है, तो पोषण के प्रकार क्या हैं? तीन प्रकार के पोष परपोषी के क्या प्रकार कितने हैं? तीन प्रकार के हैं, शाकाहारी, मांसाहारी, सर्वाहारी। हर्बीवोरस, कार्निवोरस और ओमनीवोरस। अब देखते हैं हर्बीवोरस क्या है दोस्तों। शाकाहारी। अब कुछ जंतु क्या होते हैं? अपमार्जक भी होते हैं। कुछ जंतु मरे हुए जानवरों को खाते हैं, इस तरह से वे हमारे आसपास का कचरा साफ करते हैं। इसलिए वो क्या करते हैं? हमारे आसपास का कचरा भी क्या करते हैं? साफ करते हैं। तो ऐसे जंतुओं को अपमार्जक या मुर्दाखोर कहते हैं। हिंदी में ये इसकी जो है तो ट्रांसलेशन है, अपमार्जक, अपमार्जक या मुर्दाखोर कहते हैं। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे हम थोड़ा सा पोषण की विधियों को देख लेते हैं। तो शाकाहारी क्या है? ये क्या करते हैं? शाकाहारी, शाकाहारी जीव वे जीव होते हैं जो क्या करते हैं? शाक को, शाक मतलब पौधों से क्या करते हैं? अपना भोजन प्राप्त करते हैं। और मांसाहारी क्या करते हैं? मांसाहारी अपना भोजन मांस से प्राप्त करते हैं। और सर्वाहारी क्या करते हैं? पौधों और मांस दोनों से अपना भोजन क्या करते हैं? प्राप्त करते हैं। ठीक है दोस्तों, तो इसमें शाकाहारी में क्या हो जाएगा? जैसे शाकाहारी में हो जाएगा गाय हो गई, है ना, शाकाहारी हो गई। मनुष्य शाकाहारी में भी आता है, तो मनुष्य क्या हो जाएगा? सर्वाहारी हो जाएगा। मांसाहारी में हो जाएगा शेर, लोमड़ी, ये मांस खाते हैं। तो इस तरह से हो जाएगा बकरी शाकाहारी हो जाएगी। तो इस तरह से दोस्तों ये क्या हो गई? पोषण की विधियां हो गई। पो, पो, परपोषी पोषण, दो प्रकार के पोषण है ना, ऑटोट्रॉप्स, हेटेरोट्रॉप्स। अब heterotrophs are divided in three types. क्या हो गया? हर्बीवोरस, कार्निवोरस, ओमनीवोरस। तो परपोषी के तीन प्रकार हो गए, शाकाहारी, मांसाहारी और सर्वाहारी। कुछ जंतु क्या होते हैं? अपमार्जक होते हैं। अपमार्जक मतलब साफ सफाई का जो काम करते हैं। तो कुछ जंतु मरे हुए जानवरों को खाते हैं, इस तरह से वे हमारे आसपास का कचरा साफ करते हैं। ऐसे जंतुओं को क्या करते हैं? अपमार्जक या मुर्दाखोर कहते हैं। जैसे गिद्ध हो गया, है ना, कौवा हो गया, ये क्या करते हैं? अपमार्जक का काम करते हैं। अब अध्याय दो आ गया दोस्तों, भोजन के घटक। भोजन के घटक, components of food, components of food, भोजन के घटक, भोजन के घटक। आगे चलते हैं, क्या सीखेंगे हम? भोजन के मुख्य अवयव पोषक, भोजन के मुख्य अवयव पोषक, भोजन में कौन कौन से मुख्य अवयव या पोषक हैं? कार्बोहाइड्रेट, शर्करा, स्टार्च, सेलुलोज, प्रोटीन, वसा, विटामिन विटामिन, खनिज, आहारी रेशे, संतुलित आहार, अभावजन्य रोग, विटामिनों की कमी से होने वाले रोग। इतनी चीज़ें देखेंगे। क्या क्या देखेंगे दोस्तों? भोजन के मुख्य अवयव या भोजन में कौन कौन से मुख्य पोषक हैं, है ना? कार्बोहाइड्रेट क्या है, शर्करा, स्टार्च, सेलुलोज क्या होते हैं, प्रोटीन, वसा, विटामिन क्या होती हैं, खनिज, आहारी रेशे क्या हैं, संतुलित आहार क्या होता है, अभावजन्य रोग क्या है, विटामिनों की कमी से होने वाले रोग कौन कौन से हैं। तो चलिए दोस्तों एक एक करके देखते हैं। तो सबसे पहले हमारे शरीर के लिए कुछ पदार्थ भोजन के रूप में आवश्यक होते हैं। हमारे शरीर के लिए क्या होता है, कुछ पदार्थ भोजन के रूप में आवश्यक होते हैं। इन पदार्थों को पोषक कहते हैं। हमारे शरीर के लिए क्या होता है, कुछ पदार्थ भोजन के रूप में क्या होते हैं, जरूर जरूरी होते हैं, आवश्यक होते हैं। इन पदार्थों को हम क्या कहते हैं, पोषक कहते हैं, न्यूट्री न्यूट्रिएंट कहते हैं। क्या कहते हैं, न्यूट्रिएंट्स, न्यूट्रिएंट्स कहते हैं। ठीक है दोस्तों, पोषक कहते हैं। तो हमारे शरीर के लिए जिन पदार्थों की भोजन के रूप में आवश्यकता होती है उनको क्या कहेंगे, पोषक कहेंगे। आगे दोस्तों देखिए कौन कौन से मुख्य पोषक हैं। तो एक हो गया कार्बोहाइड्रेट हो गया, प्रोटीन हो गई, वसा, विटामिन, खनिज। ये क्या हो गए, भोजन के मुख्य अवयव और पोषक हो गए। भोजन के मुख्य अवयव और पोषक कौन कौन से हो गए, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, विटामिन, खनिज लवण। ये क्या हो गए, भोजन के मुख्य पोषक हो गए। आगे चलते हैं दोस्तों। अब कार्बोहाइड्रेट क्या है, कार्बोहाइड्रेट को ऊर्जा देने वाला, कार्बोहाइड्रेट को दोस्तों क्या कहते हैं, ऊर्जा देने वाला भोजन कहते हैं। कार्बोहाइड्रेट क्या है, ऊर्जा प्रदान करने वाला भोजन है। हमारे शरीर को ऊर्जा प्रदान करने का मुख्य कार्य, मुख्य स्रोत क्या है, कार्बोहाइड्रेट है। हमारे शरीर को ऊर्जा प्रदान करने का मुख्य स्रोत कार्बोहाइड्रेट है। कार्बोहाइड्रेट का निर्माण कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के मेल से होता है। सी एच ओ, यहाँ पे सी एच टू ओ इसका क्या है, आधारभूत फार्मूला होता है। तो कार्बोहाइड्रेट का निर्माण कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के मेल से होता है। तो कार्बन का एक अणु, हाइड्रोजन का दो अणु, ऑक्सीजन का एक अणु मिलकर के क्या करते हैं, कार्बोहाइड्रेट के अणु का निर्माण करते हैं। तो यहाँ पे कार्बोहाइड्रेट का निर्माण कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के मेल से होता है। कार्बोहाइड्रेट का निर्माण क्या होता है, कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के मेल से होता है। कार्बोहाइड्रेट तीन प्रकार के हैं, एक शर्करा हो गई है ना, शुगर शक्कर जिसको कहते हैं, एक स्टार्च हो गया और एक क्या हो गया, सेलुलोज हो गया। तीन प्रकार के कार्बोहाइड्रेट हो गए। आगे देखते हैं तो सरल शर्करा या शुगर क्या है, यह एक सरल कार्बोहाइड्रेट है। शर्करा क्या है, एक सरल हाइड्रो सरल कार्बोहाइड्रेट है। शर्करा क्या है, एक सरल हाइड्रो एक सरल कार्बोहाइड्रेट है जिसका स्वाद मीठा होता है। शक्कर क्या होती है दोस्तों? एक सरल कार्बोहाइड्रेट है जिसका स्वाद मीठा होता है। ग्लूकोज, गन्ना, दूध और फलों में क्या होता है? शर्करा पाई जाती है। ग्लूकोज, गन्ना, दूध और फलों में क्या होता है? शर्करा पाई जाती है। अब आगे दोस्तों, स्टार्च क्या होता है? यह एक जटिल कार्बोहाइड्रेट होता है, कॉम्प्लेक्स होता है। ये क्या होता है? कॉम्प्लेक्स होता है, कॉम्प्लेक्स होता है। तो यह एक जटिल कार्बोहाइड्रेट है। यह एक स्वादहीन सफेद पाउडर होता है। क्या होता है दोस्तों? स्वादहीन सफेद पाउडर होता है। स्टार्च क्या होता है? इसका कोई स्वाद नहीं होता है, है ना, स्वादहीन होता है और सफेद पाउडर के समान उसका क्या होता है? सफेद पाउडर जैसा होता है। तो गेहूं, मक्का, आलू और चावल में स्टार्च होता है। गेहूं, मक्का, चावल और आलू में क्या होता है? स्टार्च होता है। ठीक है दोस्तों, आगे चलते हैं। सेलुलोज क्या होता है? यह पादप कोशिका, पादपों की कोशिका वृत्ति में रहता है। सेलुलोज क्या रहता है दोस्तों? पादपों की कोशिका वृत्ति में रहता है। यह एक जटिल कार्बोहाइड्रेट है। ये भी क्या है? एक कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट है। मनुष्य का पाचन तंत्र सेलुलोज का पाचन करने में अक्षम होता है। तो मनुष्य का जो पाचन तंत्र होता है वो क्या होता है? सेलुलोज का पाचन नहीं कर सकता है, नहीं कर पाता है, सेलुलोज का पाचन नहीं कर पाता है। इसीलिए क्या करते हैं, मनुष्य क्या करता है, है ना, पेड़ पौधों को नहीं खा पाता है ना, घास फूस नहीं खा पाता है। तो सेलुलोज का पाचन मनुष्य का पाचन तंत्र नहीं कर पाता है, ये ध्यान रखेंगे दोस्तों। आगे चलते हैं, प्रोटीन क्या होती है? प्रोटीन से शरीर, प्रोटीन से शरीर की क्या होती है दोस्तों? प्रोटीन से शरीर, शरीर के विकास और ऊतकों की मरम्मत में मदद मिलती है। प्रोटीन से क्या होता है दोस्तों? शरीर के विकास और ऊतकों की मरम्मत में मदद मिलती है। इसीलिए प्रोटीन को शरीर का वृद्धि, वृद्धि वाला भोजन, वृद्धि और विकास, प्रोटीन के द्वारा क्या होता है? शरीर की वृद्धि और विकास होता है। इसलिए इसको क्या कहते हैं? वृद्धि और विकास वाला क्या करते हैं? भोजन कहा जाता है। तो प्रोटीन को शरीर की वृद्धि वाला भोजन कहा जाता है। दूध, अंडे, मांस, मछली और दाल में प्रोटीन होता है। प्रोटीन मिलता किस किस से है दोस्तों? तो दूध से मिलता है, अंडे से मिलता है, मांस से मिलता है, मछली से मिलता है और दाल में भी क्या होता है? प्रोटीन मिलता है। ठीक है दोस्तों, आगे चलते हैं। प्रोटीन, प्रोटीन के अणु कई छोटे छोटे अणुओं से मिलकर बने होते हैं। प्रोटीन के अणु क्या होते हैं? कई छोटे अणुओं से मिलकर बने होते हैं, जिन्हें एमिनो एसिड्स कहते हैं। जिनको क्या कहते हैं? एमिनो एसिड कहते हैं। एक वयस्क के शरीर को प्रति किलोग्राम वजन के हिसाब से प्रतिदिन एक ग्राम प्रोटीन की आवश्यकता होती है। एक वयस्क व्यक्ति को, व्यक्ति के शरीर को प्रति किलोग्राम वजन के हिसाब से, अगर कोई व्यक्ति क्या है, एक किलो, आ, मतलब कोई व्यक्ति क्या है, अस्सी किलो का है, मान लीजिए कोई व्यक्ति क्या है अस्सी किलो का है, तो उसको प्रतिदिन अस्सी ग्राम प्रोटीन, अस्सी ग्राम प्रोटीन की क्या होगी दोस्तों, जरूरत होगी। यहाँ ध्यान रखेंगे, बहुत अच्छा डाटा दिया है NCERT में। तो एक वयस्क के शरीर को प्रति प्रति किलोग्राम वजन के हिसाब से प्रतिदिन एक ग्राम प्रोटीन की आवश्यकता होती है। कोई व्यक्ति जैसे आइए दिखा है फिफ्टी, फिफ्टी किलोग्राम का है तो उसको पचास ग्राम प्रोटीन की प्रतिदिन क्या है आवश्यकता है। लेकिन बढ़ते बढ़ते बच्चों और गर्भवती महिलाओं को इससे अधिक प्रोटीन की आवश्यकता होती है। लेकिन जो बच्चे क्या हैं वृद्धि की अवस्था में हैं, है ना, बढ़ रहे हैं, या जो गर्भवती महिलाएं हैं उनको इससे ज़्यादा प्रोटीन की क्या होती है दोस्तों आवश्यकता होती है। एक ग्राम से अधिक इनको प्रोटीन चाहिए, है ना, one, one gram plus protein की ज़रूरत किनको होती है, बढ़ने वाले, बढ़ने वाले बच्चे और गर्भवती महिलाओं को। ठीक है दोस्तों, आगे चलते हैं। अब आगे है फैट। वसा का निर्माण कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन से होता है। वसा का निर्माण भी क्या होता है दोस्तों, कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन से होता है। मक्खन, घी, दूध, अंडे की जर्दी, सूखे मेवे और तेल में प्रचुर मात्रा में वसा होती है। तो मक्खन, घी, अंडे, दूध, सूखे मेवे, तेल में क्या होता है, पर्याप्त मात्रा में वसा पाई जाती है। तो एक वयस्क को प्रतिदिन लगभग 35 ग्राम वसा की आवश्यकता होती है। कितना? एक वयस्क को, एक वयस्क व्यक्ति को प्रतिदिन कितने, लगभग 35 ग्राम वसा की आवश्यकता होती है। हमारे शरीर में अतिरिक्त ऊर्जा को वसा के रूप में जमा कर लिया जाता है। हमारे शरीर में क्या होता है, जो अतिरिक्त ऊर्जा की मात्रा होती है वो फैट के रूप में क्या रहती है, जमा रहती है। जब शरीर को अतिरिक्त ऊर्जा की जरूरत होती है और जब शरीर को क्या होती है, अतिरिक्त ऊर्जा की जरूरत होती है, तो शरीर वसा का इस्तेमाल करता है। तो शरीर क्या करता है, इसी फैट का क्या कर लेता है, इस्तेमाल कर लेता है जो संचित रहती है। तो इसीलिए वसा को शरीर का ऊर्जा बैंक भी कहते हैं। इसीलिए क्या कहते हैं, वसा को शरीर का ऊर्जा बैंक भी माना जाता है। वसा को क्या माना जाता है दोस्तों, शरीर का ऊर्जा बैंक माना जाता है। विटामिन ए, डी, ई, के के अवशोषण के लिए वसा होना जरूरी है। यहाँ पे ये मोस्ट इंपोर्टेंट फैक्ट है दोस्तों, मोस्ट इंपोर्टेंट फैक्ट है, इसको ध्यान में रखेंगे। क्या रखना है ध्यान में कि विटामिन ए, डी, ई, के, इन विटामिनों का शरीर में अवशोषण होने के लिए शरीर में वसा का होना जरूरी है। यदि शरीर में वसा नहीं होगी तो विटामिन ए, डी, ई, के का अवशोषण नहीं हो पाएगा। तो वसा के कारण शरीर से उष्मा, उष्मा के ह्रास की रोकथाम होती है। वसा के कारण क्या होता है, शरीर से जो उष्मा होती है, गर्मी होती है, उसकी ह्रास क्षय होने की, क्षय होने को क्या कर, किया जा सकता है, रोका जा सकता है, रोकथाम की जा सकती है। ठीक है दोस्तों, आगे चलते हैं।
विटामिन जटिल कार्बनिक कंपाउंड होते हैं। विटामिन, अब आगे क्या है हमारे पास? विटामिन है। विटामिन विटामिन क्या है? जटिल कार्बनिक कंपाउंड होते हैं। हमारे शरीर की के वृद्धि और विकास के लिए विटामिन आवश्यक है। हमारे शरीर के वृद्धि और विकास के लिए भी क्या है? विटामिन आवश्यक है। विटामिन से कोई ऊर्जा नहीं मिलती है। विटामिन से क्या होता है दोस्तों? कोई ऊर्जा नहीं मिलती है। हमारे शरीर के लिए vitamin vitamin A, C, D, E, K और बी कॉम्प्लेक्स की जरूरत होती है। हमारे शरीर के लिए vitamin A, C, D, E, K और बी कॉम्प्लेक्स की जरूरत होती है। बी कॉम्प्लेक्स में कई विटामिन होते हैं दोस्तों, इसलिए इसको बी कॉम्प्लेक्स कहा जा रहा है। विटामिन के कई प्रकार के विटामिन हैं। इसी तरह से ए, सी, डी, ई, के इन सब की हमारे शरीर को क्या होती है? जरूरत होती है। तो हमारा शरीर केवल दो विटामिन का निर्माण करता है। हमारा शरीर क्या करता है? केवल दो विटामिन का निर्माण करता है, विटामिन डी और विटामिन के। अन्य विटामिन भोजन से ही मिल पाते हैं और अन्य विटामिन क्या होते हैं दोस्तों? भोजन से ही मिल पाते हैं। तो विटामिन बी कॉम्प्लेक्स कई ऐसे विटामिनों का मिश्रण होता है। विटामिन बी कॉम्प्लेक्स कई ऐसे विटामिन का मिश्रण होता है जो जल में घुलनशील होते हैं, जो जल में घुलनशील होते हैं। बी कॉम्प्लेक्स क्या होता है दोस्तों? कई ऐसे विटामिन का मिश्रण होता है जो जल में क्या करते हैं? घुल जाते हैं। इस समूह के महत्वपूर्ण विटामिन है vitamin B one, B two, B three, B four, B six, B nine, B twelve. इस तरह से इतने विटामिन इसमें महत्वपूर्ण विटामिन है। बी वन थायमिन इसको कहते हैं, है ना, बी टू राइबोफ्लेविन हो गया। इसी तरह से B three, B four, B six, B nine और बी ट्वेल्व, ये सभी विटामिन क्या है? बी कॉम्प्लेक्स के महत्व, बी कॉम्प्लेक्स समूह के महत्वपूर्ण विटामिन है। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे विटामिन का एक वर्गीकरण और हम देख लेते हैं। विटामिन को हम दो घुलनशीलता के आधार पर दो वर्गों में बांट सकते हैं, है ना, सॉल्युबिलिटी, घुलनशीलता के आधार पर दोस्तों, घुलनशीलता, घुलनशीलता के आधार पर दो, दो प्रकारों में बांट सकते हैं, जल में घुलनशील, जल में घुलनशील विटामिन और वसा में घुलनशील विटामिन। तो जल में घुलनशील विटामिन क्या है दोस्तों? जल में घुलनशील विटामिन होता है दोस्तों बी और सी क्या है? जल में घुल जाते हैं। बाकी ए डी ई के क्या है? ए डी ई के विटामिन ये वसा में घुलनशील है। ए डी ई के विटामिन क्या है? वसा में घुलनशील है। इस तरह के क्वेश्चंस भी पूछे जा सकते हैं कि कौन सा विटामिन जल में घुल, कौन कौन से विटामिन जल में घुलते हैं या कौन से विटामिन क्या है वसा में घुलते हैं। ऐसे आपको दे देगा विटामिनों का नाम और उससे पूछ लेगा कि जल में घुलनशील विटामिन का समूह कौन सा है या वसा में घुलनशील विटामिन का समूह कौन सा है या कौन सा नहीं है। इस तरह से प्रश्न भी पूछे जाते हैं। अब खनिज लवण हो गया दोस्तों। खनिज क्या है? हमारे शरीर को खनिजों की अल्प मात्रा की जरूरत होती है, बहुत ज्यादा मात्रा नहीं बल्कि दोस्तों खनिजों की अल्प मात्रा की जरूरत होती है। लोहा, आयोडीन, कैल्शियम, फास्फोरस, सोडियम और पोटेशियम क्या है? कुछ महत्वपूर्ण खनिज हैं। लोहा, आयोडीन, कैल्शियम, फास्फोरस, सोडियम और पोटेशियम क्या है? कुछ महत्वपूर्ण खनिज हैं। ये खनिज हमें जंतुओं और पादपों से मिलते हैं। ये खनिज हमें को कहाँ से मिलते हैं? जंतुओं से और पादपों से मिलते हैं। जंतुओं और पौधों दोनों से मिलते हैं।
अब अभावजन्य रोग, डेफिशिएंसी डिजीजेस। तो जब किसी पोषक के लंबे समय के अभाव के कारण कोई रोग होता है तो उस रोग को अभावजन्य रोग कहते हैं। जब किसी पोषक के लंबे समय के अभाव के कारण कोई रोग होता है तो उस रोग को अभावजन्य रोग कहते हैं, डेफिशिएंसी डिजीज कहते हैं। टेबल में कुछ अभावजन्य रोगों के बारे में बताया गया है। आगे टेबल है एक, उसमें क्या है, अभावजन्य रोगों के बारे में। अभाव का मतलब है कमी के रोग, डेफिशिएंसी डिजीज। डेफिशिएंसी मतलब भोजन में क्या हो जाता है, पोषक तत्वों की कमी हो जाती है और इस कारण से जब शरीर में क्या हो जाता है, कोई रोग हो जाता है तो उस रोग को क्या कहेंगे कि ये अभावजन्य रोग है, मतलब डेफिशिएंसी डिजीज है, मतलब किसी जो है तो पोषक पदार्थ की कमी के कारण क्या हुआ है, ये रोग हुआ है। आगे चलते हैं दोस्तों, यहाँ पे हमारे पास विटामिन है, अभावजन्य रोग है और लक्षण है। तो विटामिन ए, विटामिन ए की कमी से क्या हो जाता है दोस्तों, क्षीणता, दृष्टिहीनता हो जाती है। मतलब कभी-कभी क्या होता है, आंशिक रूप से नहीं दिखाई देता, रतौंधी होती है। कभी-कभी तो क्या होता है, एकदम से दिखना बंद हो जाता है। तो कमजोर दृष्टि, दृष्टि अंधेरे रात में कम दिखाई देना, कभी-कभी पूरी तरह से दिखाई देना बंद हो जाता है। Vitamin B one beri beri, दुर्बल पेशियां और काम करने, काम करने की ऊर्जा में कमी हो जाती है। Vitamin B one beri beri, दुर्बल पेशियां और काम करने की ऊर्जा में कमी हो जाती है। Vitamin C scurvy, vitamin C की कमी से स्कर्वी रोग हो जाता है, है ना। मसूड़ों से खून निकलता है। लक्षण क्या है स्कर्वी रोग का? मसूड़ों से खून निकलना, घाव भरने में अधिक समय का लगना, घाव भरने में क्या होता है, अधिक समय लगता है। इसी तरह से विटामिन डी, विटामिन डी की कमी से रिकेट्स हो जाता है और इसका लक्षण क्या है, अस्थियां, हड्डियां क्या हो जाती हैं, मुलायम हो जाती हैं और मुड़ जाती हैं। इसी को ऑस्टियोमलेशिया भी कहते हैं। तो कैल्शियम क्या है दोस्तों, अस्थियां और दंत क्षय। कैल्शियम की कमी से क्या हो जाता है, अस्थियां और दांत क्या हो जाते हैं, दांत का क्षय होता है, कमजोर हो जाती हैं अस्थियां और दांत क्या हो जाते हैं, झड़ जाते हैं। आयोडीन की कमी से घेंघा रोग हो जाता है, गर्दन की ग्रंथि का फूल जाना और बच्चों की मानसिक विकलांगता, है ना, बच्चों का मानसिक विकास नहीं हो पाता है। लौह, लौह की कमी से अरक्तता हो जाती है, एनीमिया जिसको कहते हैं, एनीमिया हो जाता है और ये क्या होता है, इसके कारण कमजोरी, कमजोरी लगती है। आगे चलते हैं आहारी रेशे। तो भोजन में उपस्थित रेशों को आहारी रेशे, रेशे या रुक्षांश कहते हैं। भोजन में उपस्थित रेशों को आहारी रेशे या रुक्षांश कहते हैं। तो भोजन में क्या होता है, जो रेशे होते हैं, रेशे से हम यहाँ पे तात्पर्य समझ सकते हैं, जैसे सलाद। तो भोजन में उपस्थित रेशों को आहारी रेशे या रुक्षांश कहते हैं। हमारा शरीर इनका पाचन नहीं करता। हमारा शरीर क्या करता है, इनका पाचन नहीं कर पाता है, आहारी रेशों का पाचन नहीं कर पाता है। रुक्षांश से भोजन का आयतन बढ़ जाता है। भोजन का जो आयतन होता है वो क्या हो जाता है, बढ़ जाता है, जिससे पेट भरा हुआ लगता है, जिससे पेट क्या होता है, भरा भरा लगता है। रुक्षांश से भोजन को आहार नाल में आगे बढ़ने में मदद मिलती है। और ये जो सलाद होता है दोस्तों, इससे भोजन को आहार नाल में आगे बढ़ने में मदद मिलती है। अनाज, सलाद, सब्जियों और अंकुरित दालों को, दानों में रुक्षांश रहता है। तो अनाज में, सलाद में, सब्जियों में और अंकुरित दानों में क्या रहता है, रुक्षांश रहता है। आगे चलते हैं दोस्तों, अब संतुलित आहार, जिस आहार में सभी पोषक सही अनुपात में रहते हैं, जिस आहार में क्या होता है, सभी पोषक सही अनुपात में रहते हैं, उसे संतुलित आहार कहते हैं। तो संतुलित आहार क्या है? ऐसा आहार जिसमें सभी पोषक क्या है, सही अनुपात में रहें, उसको क्या कहेंगे, संतुलित आहार कहेंगे। हमारे शरीर की वृद्धि और अच्छे स्वास्थ्य के लिए, हमारे शरीर की वृद्धि और अच्छे स्वास्थ्य के लिए हमारे भोजन में उन सभी पोषक तत्वों का उचित मात्रा में होना अनिवार्य है। उचित मात्रा में होना अनिवार्य है जो हमारे शरीर की आवश्यकताओं की क्या करते हैं, पूर्ति करते हैं। तो हमारे शरीर की वृद्धि और अच्छे स्वास्थ्य के लिए हमारे भोजन में उन सभी पोषक तत्वों का उचित मात्रा में होना अनिवार्य होता है जो हमारे शरीर की की आवश्यकता की पूर्ति करते हैं। आगे चलते हैं दोस्तों, कोई भी पोषक तत्व न तो आवश्यकता से ज़्यादा और न ही कम होना चाहिए। कोई भी पोषक तत्व आवश्यकता से ज़्यादा भी नहीं होना चाहिए और आवश्यकता से कम भी नहीं होना चाहिए। किसी भी पोषक की लंबी समय तक कमी होने से अभावजन्य रोग हो सकते हैं। तो किसी भी पोषक की लंबी समय तक कमी होने से हम क्या क्या हो सकते हैं, अभावजन्य रोग, डेफिशिएंसी डिजीज के शिकार हो सकते हैं। डेफिशिएंसी डिजीज के क्या हो सकते हैं दोस्तों, शिकार हो सकते हैं। कौन? अगर पोषक का लंबे समय तक क्या हो जाएगी, कमी हो जाएगी शरीर में, तो जिसके शरीर में कमी हो जाएगी वो अभावजन्य रोग के शिकार हो जाएंगे, उनको हो जाएगा वो रोग। अब भोजन में कार्बोहाइड्रेट का परीक्षण कैसे करते हैं दोस्तों, ये देख लेते हैं। कार्बोहाइड्रेट परीक्षण, इसके लिए दिए गए खाद्य पदार्थ का पेस्ट बनाते बनाते हैं। जैसे चावल है, है ना, इसका क्या करेंगे, पेस्ट बना लेंगे और उस पेस्ट में आयोडीन की बूंदें डाली जाती हैं। आयोडीन की क्या करेंगे, बूंदें डालेंगे। तो यदि खाद्य पदार्थ का रंग गहरा नीला हो जाता है, यदि जो पेस्ट बनाया गया है उसका रंग क्या हो जाएगा, गहरा नीला हो जाएगा, है ना, डीपली ब्लू हो जाता है, तो इससे यह पता चलता है कि खाद्य पदार्थ में कार्बोहाइड्रेट मौजूद है। तो कार्बोहाइड्रेट परीक्षण कैसे कर सकते हैं, भोजन का पेस्ट बनाएंगे और पेस्ट में क्या करेंगे, आयोडीन की कुछ बूंदें डालेंगे और जब उसमें बूंदें डालेंगे तो क्या हो जाएगा, उस खाद्य पदार्थ का जो रंग है वो क्या हो जाएगा, गहरा नीला हो जाएगा। तो इससे हम समझ जाएंगे कि इसमें क्या है, कार्बोहाइड्रेट मौजूद है, कार्बोहाइड्रेट उपस्थित है। इसी तरह से प्रोटीन का परीक्षण कैसे करते हैं, इसके लिए दिए गए खाद्य पदार्थ का पेस्ट बना लिया जाता है। तो प्रोटीन युक्त जो पदार्थ होता है उसका भी क्या करते हैं, पेस्ट बना लेते हैं। फिर उस पेस्ट में क्या करते हैं, दो बूंद कॉपर सल्फेट, दो बूंद का क्या करेंगे, कॉपर सल्फेट और दस बूंद caustic soda, K O H, K O H caustic soda और C U S O four, C U S O four की दो बूंद, है ना, और कास्टिक सोडा की दस बूंद क्या करते हैं, मिलाते हैं। तो यदि खाद्य पदार्थ का रंग बैगनी हो जाता है, तो यदि क्या होगा, खाद्य पदार्थ का रंग बैगनी हो जाएगा तो यह पता चलता है कि खाद्य पदार्थ में प्रोटीन मौजूद है। तो यहाँ पे हमने क्या देखा कि प्रोटीन का परीक्षण करने के लिए हमें क्या करना होगा, पहले तो खाद्य पदार्थ का पेस्ट बनाएंगे, है ना, और फिर उस पेस्ट को क्या करेंगे, उसमें दो बूंद कॉपर सल्फेट की और दस बूंद कास्टिक सोडा को मिलाएंगे और ऐसे करने पर क्या होगा, खाद्य पदार्थ का जो रंग होगा वो बैगनी हो जाएगा। और अगर बैगनी हो जाता है तो हमें ये पता चल जाएगा कि इस भोजन में क्या है, प्रोटीन उपस्थित है। ठीक है दोस्तों, आगे चलते हैं। भोजन में वसा का परीक्षण, इसके लिए दिए गए भोज्य पदार्थों को वसा का परीक्षण कैसे करेंगे? इस, इसके लिए दिए गए भोज्य पदार्थ को एक कागज में लपेटकर मसला जाता है। जो भोज्य पदार्थ होता है उसको क्या करते हैं, एक कागज में लपेटकर मसलते हैं। यह सावधानी रखनी है कि कागज फट न जाए। यह भी सावधानी रखते हैं कि कागज फट न जाए। इसके बाद कागज को फैलाकर रोशनी में देखते हैं। इसके बाद क्या करते हैं, कागज को फैला करके रोशनी में देखते हैं और जब रोशनी में देखते हैं तो कागज पर धुंधले धब्बे दिखाई देते हैं। तो कागज पे क्या दिखाई देता है, धुंधले धुंधले धब्बे दिखाई देते हैं, जिससे हल्की रोशनी आर पार होती हो तो इससे पता चलता है कि खाद्य पदार्थ में वसा मौजूद है। तो वसा का परीक्षण क्या करते हैं दोस्तों, वसा का परीक्षण इस तरह से करते हैं। एक खाद्य पदार्थ को क्या करते हैं, कागज में लपेट लेते हैं। लपेट कर क्या करते हैं, उसको मसलते हैं धीरे धीरे और ऐसे मसलते हैं कागज फटे ना। उसके बाद कागज को फैलाकर रोशनी में देखते हैं और यदि उससे क्या होता है, धुंधले धब्बे दिखाई पड़ते हैं, जिससे हल्की हल्की रोशनी आर पार होती है, तो हमको पता चल जाता है कि उसमें क्या है, वसा मौजूद है। ठीक है दोस्तों, आगे चलते हैं अध्याय तीन, तंत्र से तंतु से वस्त्र तक, तंतु से वस्त्र तक। इसमें हम क्या सीखेंगे, तंतु एवं तंतु के प्रकार सीखेंगे। प्राकृतिक तंतु क्या है, संश्लेषित तंतु क्या है, कपास, जूट, ऊन, रेशम, इन सभी के बारे में क्या करेंगे, सीखेंगे। अब तंतु क्या है, जो पदार्थ पतली और लगातार लड़ी, जो पदार्थ क्या है, जो पदार्थ पतली और लगातार लड़ी के रूप में, लगातार लड़ी के रूप में रहता है उसे तंतु कहते हैं। जो पदार्थ पतली और लगातार लड़ी के रूप में रहता है उसे तंतु कहते हैं। तंतु के प्रकार प्राकृतिक तंतु, संश्लेषित तंतु। तंतु दो प्रकार के हैं, एक तो प्राकृतिक तंतु हैं, दूसरा संश्लेषित तंतु हैं। ठीक है दोस्तों, आगे चलते हैं। प्राकृतिक तंतु क्या हैं, तो जो तंतु पौधों या जंतुओं से मिलते हैं उन्हें प्राकृतिक तंतु कहते हैं। जो तंतु क्या है, पौधों से या जंतुओं से मिलते हैं उनको क्या कहेंगे, प्राकृतिक तंतु कहते हैं। जैसे रुई, जूट, रेशम, ऊन, ये क्या है, प्राकृतिक तंतु हैं। प्राकृतिक तंतु दो प्रकार के होते हैं, पादप तंतु और जंतु तंतु। तो प्राकृतिक तंतु क्या होते हैं दोस्तों, दो प्रकार के होते हैं, पादप तंतु और जंतु तंतु। तो रुई और जूट पादप से बनने वाला, पादप से मिलने वाले तंतु हैं। रुई और जूट क्या है, पादप से मिलने वाले तंतु हैं। रेशम और ऊन जंतुओं से मिलने वाला तंतु है। रेशम और ऊन क्या है, जंतुओं से मिलने वाले तंतु हैं। जिस तंतु का निर्माण मानव द्वारा होता है, जिस तंतु का निर्माण मानव द्वारा होता है उसे संश्लेषित या संश्लिष्ट तंतु कहते हैं। तो जिस तंतु का निर्माण क्या होता है, मनुष्य द्वारा होता है या मनुष्य करता है, उसको क्या कहते हैं, संश्लेषित या संश्लिष्ट तंतु कहते हैं। उदाहरण नायलॉन, एक्रिलिक, पॉलिएस्टर हो गया, ये सब क्या हो गए, संश्लिष्ट हो गए हैं। मतलब मनुष्य ने क्या किया है, इनको बनाया है। मनुष्य द्वारा निर्मित तंतुओं को क्या कहेंगे, संश्लिष्ट या संश्लेषित तंतु कहेंगे।
आगे है कपास। कपास की खेती के लिए काली मिट्टी सबसे अच्छी होती है। कपास की खेती के लिए क्या होता है दोस्तों? काली मिट्टी सबसे अच्छी है। कपास की खेती के लिए उष्ण जलवायु की आवश्यकता होती है। जलवायु कैसी हो? गर्म हो। भारत में कपास की खेती महाराष्ट्र, गुजरात, हरियाणा, पंजाब, राजस्थान, तमिलनाडु और मध्य प्रदेश में होती है। तो भारत में कपास की खेती सबसे ज़्यादा महाराष्ट्र में, फिर गुजरात, महाराष्ट्र, गुजरात, महाराष्ट्र, गुजरात, हरियाणा, पंजाब, राजस्थान, तमिलनाडु और मध्य प्रदेश में होती है। कपास के उपयोग क्या है? कपास से कई तरह के कपड़े बनाए जाते हैं। कपास को तकिए और रजाई में भरा जाता है। कपास के क्या उपयोग है? कई तरह के कपड़े बनाते हैं। कपास को तकिए और रजाई में भरा जाता है और कपास को क्या करते हैं? तकिए में और रजाई में भरते हैं और जो है तो ठंडी के समय इसको क्या करते हैं? ठंड से बचने के लिए उपयोग करते हैं। जूट या पटसन को जूट के पौधे के तने से निकाला जाता है। जूट या पटसन को क्या करते हैं? जूट के पौधे के तने से निकालते हैं। तो जूट को जूट की खेती बरसात के मौसम में होती है। जूट के लिए चिकनी मिट्टी सबसे अधिक अच्छी मानी जाती है। जूट के लिए कौन सी मिट्टी? चिकनी मिट्टी सबसे अधिक अच्छी मानी जाती है। इस प्रकार की मिट्टी गंगा और ब्रह्मपुत्र के डेल्टा वाले क्षेत्रों में मिलती है। और जो जूट की पैदावार वाली मिट्टी है, चिकनी मिट्टी है, वो कहाँ मिलती है? गंगा और ब्रह्मपुत्र के डेल्टा वाले क्षेत्र में मिलती है। ठीक है दोस्तों, तो भारत में जूट की खेती मुख्य रूप से पश्चिम बंगाल, बिहार और असम में होती है। तो भारत में जूट की खेती क्या होती है? मुख्य रूप से पश्चिम बंगाल, बिहार और आसाम में होती है। जूट का इस्तेमाल बोरी, झोला, स्कूल बैग, रस्सी, दरी आदि बनाने में किया जाता है। तो जूट का इस्तेमाल क्या होता है? बोरी, झोला, स्कूल बैग, रस्सी, दरी आदि बनाने में करते हैं। आगे चलते हैं, ऊन। ऊन का मुख्य स्रोत भेड़ है। ऊन का मुख्य स्रोत क्या है दोस्तों? भेड़ है। लेकिन बकरी, खरगोश, याक और ऊँट के बालों से भी क्या करते हैं? ऊन निकालते हैं। ध्यान रखेंगे दोस्तों, केवल भेड़ नहीं है ना, मुख्य स्रोत भेड़ है, लेकिन बकरी, खरगोश, याक और ऊँट के बालों से भी क्या करते हैं? ऊन को प्राप्त करते हैं, निकालते हैं। ऊन से गर्म कपड़े बनाए जाते हैं। ऊन से कालीन और पर्दे भी बनते हैं। ऊन से क्या होता है? गर्म कपड़े बनाए जाते हैं और ऊन से क्या होता है? कालीन और पर्दे भी बनते हैं। अब है रेशम। रेशम कीट के कोकून से रेशम मिलता है। रेशम कीट के कोकून से क्या होता है दोस्तों? रेशम मिलता है। रेशम कीट के कोकून से रेशम मिलता है। रेशम कीट के कोकून से रेशम मिलता है। रेशम कीट शहतूत के पेड़ों पर रहता है, है ना। रेशम कीट के जीवन चक्र के चार चरण होते हैं: अंडे, लार्वा, प्यूपा, वयस्क। रेशम कीट के जीवन चक्र के चार चरण होते हैं: अंडे, लार्वा, प्यूपा और वयस्क। अब रेशम कीट लार्वा शहतूत की पत्तियों को खाता है। रेशम कीट लार्वा क्या करता है? शहतूत की पत्तियों को खाता है। जब लार्वा का आकार काफी बड़ा हो जाता है तो यह अपनी रेशम ग्रंथि से एक चिपचिपा पदार्थ निकालता है। तो यह क्या करता है?
अपनी रेशम ग्रंथि से एक चिपचिपा पदार्थ निकालता है। यही पदार्थ सूख कर तंतु बन जाता है और यही पदार्थ क्या है, सूख करके तंतु बन जाता है। तो इस लार्वा तंतु को अपने चारों ओर लपेट लेता है। लार्वा क्या करता है, इस तंतु को अपने चारों ओर लपेट लेता है। अंत में लार्वा एक प्यूपा या कोकून में बदल जाता है और अंत में जो लार्वा होता है वो क्या होता है दोस्तों, प्यूपा या कोकून में बदल जाता है। कोकून को पानी में उबालने से रेशम के तंतु अलग हो जाते हैं। कोकून को क्या करते हैं, पानी में जब उबालते हैं तो जो रेशम के तंतु होते हैं वो अलग हो जाते हैं। फिर उन तंतुओं से धागा बना लिया जाता है और उन्हीं तंतुओं से क्या करते हैं, धागा बना लेते हैं। रेशम महंगा होता है। रेशम का इस्तेमाल कई पारंपरिक परिधानों को बनाने में किया जाता है। रेशम का इस्तेमाल क्या करते हैं दोस्तों, कई पारंपरिक परिधानों को बनाने में करते हैं, जैसे साड़ी, कुर्ता, साल। रेशम को इसकी खास चमक और उत्कृष्टता के लिए पसंद किया जाता है। रेशम को क्या करते हैं, खास चमक और उत्कृष्टता, है ना, अच्छी क्वालिटी के लिए क्या किया जाता है, पसंद किया जाता है। संश्लेषित रेशा क्या है दोस्तों, संश्लेषित रेशा मजबूत होता है। संश्लेषित रेशे से बने कपड़े जल्दी सूखते हैं। संश्लेषित रेशे से बने कपड़े क्या होते हैं, जल्दी सूखते हैं और इसमें सिलवटें नहीं पड़ती हैं। इसमें क्या होता है, सिलवटें नहीं पड़ती हैं। संश्लेषित रेशों से तरह तरह की चीजें बनती हैं। संश्लेषित रेशों से क्या होता है दोस्तों, तरह तरह की चीजें बनती हैं। उदाहरण वस्त्र, टाई, पॉल, स्वेटर, साल, दरी, कंबल, नाव, स्केटबोर्ड, जूते आदि ये क्या है, संश्लेषित रेशों के उदाहरण है। संश्लेषित रेशों की तरह क्या है, तरह तरह की चीजें बनती हैं। संश्लेषित रेशों से हम क्या करते हैं, तरह तरह की चीजें बनाते हैं, जैसे कपड़े बनाते हैं, टाई है ना, पॉल, स्वेटर, साल, दरी, कंबल, नाव, स्केटबोर्ड, जूते आदि ये क्या करते हैं, संश्लेषित रेशों से बनाते हैं। अब है वस्तुओं के समूह बनाना। वस्तुओं के समूह बनाना, तो चलिए दोस्तों आगे देखते हैं वस्तुओं के समूह बनाना क्या सीखेंगे हम। हम सीखेंगे पदार्थों के विभिन्न प्रकार, ठोस, द्रव, गैस, कठोर या कोमल पदार्थ, विलेय अविलेय पदार्थ, पारदर्शी अपारदर्शी पदार्थ, पारभासी, है ना, धातु अधातु, ये सभी हम क्या करेंगे, सीखेंगे। तो चलो ये सबसे पहले क्या देखते हैं, हर वस्तु एक या अनेक पदार्थों से बनी होती है। कोई भी वस्तु क्या है, एक पदार्थ से बनेगी या कि अनेक पदार्थों से बनेगी। एक वस्तु कई प्रकार के पदार्थों से भी बन सकती है और एक वस्तु क्या है, कई प्रकार के पदार्थों से भी बन सकती है। तो कोई वस्तु प्राकृतिक या संश्लेषित हो सकती है। पदार्थ में द्रव्यमान होता है और यह स्थान लेता है। पदार्थ में क्या होता है दोस्तों, द्रव्यमान होता है और ये क्या करता है, स्थान भी ग्रहण करता है। तो पदार्थों को कई कई लक्षणों के आधार पर वर्गीकृत कर सकते हैं। पदार्थों को क्या कर सकते हैं, कई लक्षणों के आधार पर वर्गीकृत कर सकते हैं। संश्लेषित रेशा मजबूत होता है। संश्लेषित रेशा मजबूत होता है। संश्लेषित रेशे से बने कपड़े जल्दी सूखते हैं। संश्लेषित रेशे से बने कपड़े क्या है, जल्दी सूखते हैं और इसमें सिलवटें नहीं पड़ती हैं। और इनमें क्या है, सिलवटें नहीं पड़ती हैं। संश्लेषित रेशों से तरह तरह की चीजें बनती हैं। संश्लेषित रेशों से क्या होता है, अलग अलग प्रकार की चीजें बनाते हैं। उदाहरण के लिए वस्त्र, टाई, पॉल, स्वेटर, साल, दरी, कंबल, नाव, स्केटबोर्ड, जूते आदि, ये क्या है? संश्लेषित रेशे हैं। ठीक है दोस्तों, ये बीच में स्लाइड मिस हो गई है दोस्तों, फिर से हम लोगों ने देख लिया। आगे है भौतिक अवस्था के आधार पर पदार्थों का, पदार्थों के प्रकार ठोस, द्रव और गैस। पदार्थ क्या है? भौतिक अवस्था के आधार पर पदार्थ तीन प्रकार के हैं, ठोस, द्रव और गैस, सॉलिड, लिक्विड, गैस। ठीक है दोस्तों, आगे चलते हैं। ठोस क्या होता है? जिस पदार्थ के आकार और आयतन निश्चित होते हैं, जिस पदार्थ के क्या होता है, आकार और आयतन निश्चित होते हैं, उनको क्या कहते हैं? ठोस पदार्थ कहते हैं। ठोस कहते हैं। उदाहरण पत्थर हो गया, लकड़ी हो गई, प्लास्टिक, नमक, स्टील, बर्फ, कांच, ये क्या है? ठोस पदार्थ हैं। अब है द्रव, जिस पदार्थ का आयतन निश्चित होता है, जिस पदार्थ का क्या होता है दोस्तों, आयतन निश्चित होता है लेकिन आकार अनिश्चित होता है। आयतन निश्चित होता है लेकिन आकार क्या होता है दोस्तों, अनिश्चित होता है, तो उनको हम क्या कहते हैं? द्रव कहते हैं। तो द्रव का आकार बर्तन के आकार का हो जाता है। द्रव का आकार क्या हो जाएगा? बर्तन के आकार का हो जाएगा। पानी हो गया, तेल हो गया, दूध आदि हो गया, इनको जिस बर्तन में है ना डालेंगे तो उस बर्तन के रूप में ये क्या, उस बर्तन के आकार के रूप में ये क्या कर लेंगे, अपना जो है तो आयतन बना लेंगे। तो आयतन इनका निश्चित रहता है लेकिन आकार अनिश्चित होता है। मतलब द्रव का आकार क्या होता है, बर्तन के आकार का हो जाता है। जिस बर्तन में द्रव को क्या करते हैं, डालते हैं, तो वो क्या हो जाता है, उस आकार का हो जाता है। अब गैस क्या है? जिस पदार्थ के आयतन और आकार दोनों अनिश्चित होते हैं, जिस प्रकार के क्या होते हैं, आयतन और आकार दोनों क्या होते हैं, अनिश्चित होते हैं। आयतन भी क्या होता है, वॉल्यूम भी इंडिफिनिट होता है और क्या होता है, और शेप भी क्या होती है, इंडिफिनिट होती है। तो वॉल्यूम और शेप जिस दोनों जो है जिसका क्या होता है, अनिश्चित होता है, उसको क्या कहते हैं, गैस कहते हैं। उदाहरण के रूप में ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, कार्बन डाइऑक्साइड, धुआं, ये क्या है, गैस के उदाहरण हैं। ठीक है ना, इनका आयतन और आकार दोनों क्या होता है, अनिश्चित होता है। अलग अलग पदार्थ दिखने में अलग अलग लगते हैं। किसी भी पदार्थ की दिखावट उसके रंग, कठोरता, गठन, चमक आदि पर निर्भर करती है। किसी भी पदार्थ की दिखावट उसके रंग, कठोरता, गठन, चमक आदि पर क्या करती है, निर्भर करती है। पदार्थों के अन्य प्रकार कौन कौन से हैं? कठोर या कोमल पदार्थ, विलेय या अविलेय पदार्थ, पारदर्शी या अपारदर्शी पदार्थ। कठोर या कोमल पदार्थों के अन्य प्रकार क्या है? कठोर पदार्थ होगा या कोमल पदार्थ होगा, विलेय होगा या अविलेय होगा, पारदर्शी होगा या अपारदर्शी होगा। आगे देखते हैं कठोर क्या होता है दोस्तों। तो जिस पदार्थ को आसानी से संपीड़ित नहीं किया जा सकता है, जिस पदार्थ को आसानी से संपीड़ित नहीं किया जा सकता हो और जिस जिस पर आसानी से खरोंच नहीं लग सकती हो उसे कठोर पदार्थ कहते हैं। तो जिस पदार्थ को आसानी से संपीड़ित नहीं किया जा सकता हो और जिस पर, जिस पर आसानी से खरोंच नहीं लग सकती हो उसे कठोर पदार्थ कहते हैं। उदाहरण हीरा पत्थर, हीरा पत्थर, लकड़ी, इस्पात आदि। हीरा पत्थर, लकड़ी, इस्पात आदि ये क्या है, कठोर पदार्थ हैं। हीरा अब तक के ज्ञात प्राकृतिक पदार्थों में सर्वाधिक कठोर है। तो सर्वाधिक कठोर पदार्थ कौन सा है? हीरा। अभी तक जितने भी ज्ञात प्राकृतिक पदार्थ हैं उनमें हीरा क्या है? सर्वाधिक कठोर पदार्थ है। हीरा क्या है? सर्वाधिक कठोर पदार्थ है। ठीक है दोस्तों, आगे चलते हैं। कोमल पदार्थ क्या है? जिन, जिस पदार्थ को आसानी से संपीड़ित किया जा सकता हो और जिस पर आसानी से खरोंच लग सकती हो, कोमल पदार्थ कहलाते हैं। जैसे चाक हो गया, रुई हो गई, रबर हो गया, इनको आसानी से हम क्या कर सकते हैं? संपीड़ित कर सकते हैं, मतलब दबा सकते हैं, है ना, और आसानी से इनको खुरच सकते हैं। तो इस कारण ये क्या कहलाएंगे? कोमल पदार्थ कहलाएंगे। अब है विलेय पदार्थ। तो जो पदार्थ आसानी से पानी में घुल जाते हैं उन्हें जल में विलेय या घुलनशील कहते हैं। तो जो पदार्थ आसानी से पानी में घुल जाते हैं उन्हें जल में विलेय या घुलनशील कहते हैं। उदाहरण के लिए चीनी, नमक, फिटकरी, ये क्या है? जल में घुल जाती हैं तो घुलनशील हैं, विलेय हैं। जल को, चूंकि जल को सार्वभौमिक विलायक, यूनिवर्सल क्या सॉल्वेंट माना जाता है, सार्वभौमिक विलायक माना जाता है, इसलिए विलेयता की परिभाषा में जल का उपयोग किया जाता है। इसलिए विलेयता की परिभाषा में क्या करते हैं? जल का ही उपयोग करते हैं। जल क्या है? सार्वभौमिक विलायक माना जाता है, इसी कारण विलेयता की परिभाषा में जल का उपयोग किया जाता है। आगे है अविलेय। जो पदार्थ अविलेय, जो पदार्थ क्या है? जल में नहीं घुलते हैं। जो पदार्थ क्या होता है दोस्तों? जल में, पानी में नहीं घुल पाते हैं, उन्हें जल में अविलेय या अघुलनशील पदार्थ कहते हैं। उदाहरण के लिए रेत, मिट्टी, चाक, चावल, ये क्या है? जल में नहीं घुलते हैं, अविलेय हैं। आगे है पारदर्शी। जिस पदार्थ से प्रकाश आसानी से गुजर जाता है उसे पारदर्शी कहते हैं। जिस पदार्थ जिस पदार्थ से प्रकाश आसानी से गुजर जाता है उसे पारदर्शी कहते हैं। पारदर्शी पदार्थ के आर पार साफ साफ देखा जा सकता है, और जो पारदर्शी होता है उसके आर पार क्या कर सकते हैं? साफ साफ दिखाई देता है। कांच, पानी, हवा, प्लास्टिक की पतली सीट आदि, ये क्या है? पारदर्शी हैं। आप देखते हैं दोस्तों, पारदर्शी हो गया। अब है अपारदर्शी। अब क्या है? अपारदर्शी। जिस पदार्थ से प्रकाश नहीं गुजरता उसे अपारदर्शी कहते हैं। जिस पद, जिस पदार्थ से प्रकाश नहीं गुजरता है उसे अपारदर्शी कहते हैं। जिस पदार्थ से क्या होता है? प्रकाश नहीं गुजरता है उसे अपारदर्शी कहते हैं। तो अपारदर्शी पदार्थ के आर पार नहीं देखा जा सकता है, अपारदर्शी पदार्थ के आर पार नहीं देख सकते हैं। उदाहरण के लिए लकड़ी, लोहा, एस्बेस्टस। लकड़ी, लोहा, एस्बेस्टस। आगे दोस्तों पारभासी। कुछ पदार्थों से प्रकाश आंशिक रूप से गुजरता है, कुछ पदार्थों से प्रकाश आंशिक रूप से गुजरता है। ऐसे पदार्थों के आर पार धुंधला दिखाई पड़ता है, और ऐसे पदार्थों के आर पार कैसा दिखाई देता है? धुंधला दिखाई पड़ता है। तो ऐसे पदार्थों को पारभासी कहते हैं। ऐसे पदार्थों को क्या कहते हैं दोस्तों? पारभासी कहते हैं, पारभासी पदार्थ कहते हैं। उदाहरण पतला पर्दा क्या होता है? पारभासी होता है। तेल लगा कागज भी क्या है दोस्तों? पारभासी है। तेल लगा कागज भी क्या है? तेल लगा कागज तेल लगा कागज क्या है दोस्तों? पारभासी है। ठीक है, तो कुछ पदार्थों से क्या होता है? प्रकाश आंशिक रूप से गुजरता, तो मतलब पारदर्शी क्या हो गया दोस्तों, थोड़ा समझ लेते हैं। पारदर्शी मतलब जिसके उस पार देखा जा सके, जैसे कांच हो गया, जल हो गया, है ना, वायु हो गई, हल जो है तो कुछ प्लास्टिक हो गए। और पारभासी क्या है दोस्तों? जिसके आर पार क्या करते हैं? आंशिक रूप से देख सकते हैं। और अपारदर्शी क्या है? जिसके आर पार नहीं देखा जा सकता है, है ना, जैसे लकड़ी हो गई, धातुएं हो गई, इनके आर पार नहीं देख सकते हैं। धातु क्या है? जो जो पदार्थ कठोर होता है, उष्मा और विद्युत का सुचालक होता है और जिनमें चमक होती है उसे धातु कहते हैं। तो जो पदार्थ कठोर होता है, उष्मा और विद्युत का क्या होता है? सुचालक होता है और जिसमें चमक होती है उसको धातु कहते हैं। उदाहरण लोहा, तांबा, सोना, चांदी, ये क्या है? धातु के उदाहरण है। अधातु क्या है? जो पदार्थ क्या होता है? भंगुर होता है, उष्मा और विद्युत का कुचालक होता है, भंगुर होता है, उष्मा और विद्युत का क्या होता है? कुचालक होता है, चमक नहीं होती है, अधातु कहलाते हैं। लकड़ी, कोयला, प्लास्टिक, ये क्या है? अधातु हैं। अब पदार्थों का पृथक्करण देख लेते हैं। अध्याय पांच आ गया। पदार्थों का पृथक्करण क्या सीखेंगे? मिश्रण सीखेंगे। शुद्ध पदार्थ क्या है, मिश्रण क्या है, है ना, पदार्थों को अलग क्यों करते हैं, अवसादन क्या है, निस्तारण क्या है, निस्यंदन क्या है, वाष्पन, संघनन, विलयन, ये चीजें देखेंगे। तो चलिए दोस्तों देखते हैं, बढ़ते हैं आगे। तो हमारे दैनिक जीवन में कई बार हमें किसी मिश्रण से उपयोगी पदार्थ को अलग करने की जरूरत पड़ती है। हमारे जीवन में क्या होता है, हमारे दैनिक जीवन में कई बार हमको क्या होता है, किसी मिश्रण से उपयोगी पदार्थ को अलग करने की जरूरत पड़ती है। इस काम के लिए हम कई तरीके इस्तेमाल करते हैं। इसके लिए हम क्या करते हैं, कई तरीके इस्तेमाल करते हैं। मिश्रण क्या होता है दोस्तों? जब कोई वस्तु दो या दो से अधिक पदार्थों से बनी होती है जिसमें किसी भी अवयव का गुण नहीं बदलता, जिससे जिसमें किसी भी अवयव के क्या होते हैं, गुण नहीं बदलते हों, तो ऐसी वस्तु को मिश्रण कहते हैं। तो मिश्रण में क्या होता है, दो या दो से अधिक पदार्थ होते हैं और उनमें क्या होता है, किसी भी अवयव का गुण क्या होता है, वो परिवर्तित नहीं होता है। हवा क्या है, एक मिश्रण है। हम जो पानी पीते हैं वह भी क्या है, मिश्रण ही है। हम जो पानी पीते हैं वो भी क्या है, मिश्रण ही है। शुद्ध पदार्थ क्या होते हैं, जब किसी पदार्थ के हर कण में, जब किसी पदार्थ के हर कण में हर कण के गुण एक ही होते हैं तो उसे शुद्ध पदार्थ कहते हैं। जब किसी पदार्थ के हर कण के गुण एक ही होते हैं तो उसको क्या कहेंगे, शुद्ध पदार्थ कहते हैं। उदाहरण के लिए मैं आसुत जल शुद्ध जल होता है क्योंकि इसका एक एक बूंद क्या होता है, जल के अणु के अणु से ही बना होता है। इसका जो एक एक बूंद होता है वो क्या होता है, आसुत जल का एक एक बूंद जल के अणु से बना होता है, इसलिए क्या होता है, शुद्ध होता है। तो जब किसी पदार्थ के हर कण के गुण क्या होते हैं, एक ही होते हैं, तो उसे हम शुद्ध पदार्थ कहते हैं। उदाहरण के लिए में आसुत जल शुद्ध जल होता है क्योंकि इसका एक एक बूंद जल के अणु के से ही क्या करता है, बनता है।
आप पदार्थों को अलग क्यों करते हैं? पदार्थों को अलग क्यों करते हैं? ऐसा हम किसी मिश्रण से बेकार चीज़ों को हटाने के लिए करते हैं। हम क्या करते हैं? ऐसा इसलिए करते हैं क्योंकि मिश्रण से जो बेकार चीज़ें हैं, बेकार चीज़ें हैं उनको हटाने के लिए हम ऐसा करते हैं। तो कई बार कई बार दो उपयोगी चीज़ों के मिश्रण में से एक उपयोगी चीज़ निकालने के लिए भी चीज़ों को अलग किया जाता है। जैसे चावल से कंकड़ या बेकार दानों को हाथ से बिनकर निकाला जाता है, हाथ से बिनकर निकालते हैं, है ना। हस्तचयन हो गया, हाथ से बिनकर निकालने को हस्तचयन कहते हैं। तो पदार्थों को अलग करने का यह सबसे सरल तरीका है। जब मिश्रण की मात्रा कम हो और पदार्थों का आकार इतना ही बड़ा, इतना ही बड़ा हो कि उन्हें हाथ से आसानी से उठाया जा सके तो हाथों से चुनना ही सबसे सही तरीका होता है। किसी टोकरी में सेब और केले रखे हों तो सेब को अलग करने, करना हो तो हम क्या करेंगे, सेब को एक अलग टोकरी में रख देंगे तो केला क्या हो जाएगा, सेब और केला अलग अलग हो जाएगा। तो थ्रेसरिंग क्या है, कटी हुई फसल की डंडियों से अनाज को निकालने की जो विधि है उसको क्या कहते हैं, थ्रेसरिंग कहते हैं। थ्रेसरिंग तीन तरीकों से की जाती है। हाथ से थ्रेसरिंग करते हैं, मवेशियों से भी थ्रेसरिंग करते हैं, थ्रेसरिंग मशीन से भी क्या करते हैं, थ्रेसरिंग करते हैं। अब अवसादन, निस्तारण, निस्यंदन क्या है दोस्तों? तो इन तीनों विधियों को एक साथ इस्तेमाल किया जाता है। जब किसी द्रव में घुलनशील और अघुलनशील ठोसों के मिश्रण को अलग करना होता है, जब किसी द्रव में क्या होता है, घुलनशील और अघुलनशील ठोसों के मिश्रण को अलग करना होता है, तो इन विधियों का प्रयोग किया जाता है। तो हम क्या करते हैं, इन विधियों का उपयोग करते हैं। अवसादन, किसी मिश्रण में घुलनशील कणों के तल में बैठने की प्रक्रिया को अवसादन सेडिमेंटेशन कहते हैं। किसी मिश्रण में अघुलनशील कणों के तल में बैठने की प्रक्रिया को क्या कहेंगे, सेडिमेंटेशन या अवसादन कहते हैं। जैसे मटमैले पानी में मिट्टी और रेत होती है, है ना, मिट्टी और रेत जल में अविलेय होते हैं, इसलिए इनके कण कुछ देर बाद तल में बैठ जाते हैं। ये क्या होता है, जल में अविलेय होते हैं, इसलिए इनके जो कण होते हैं वो कुछ देर बाद तली में बैठ जाते हैं। निस्तारण क्या है, इस विधि का इस्तेमाल अवसादन के बाद होता है। निस्तारण डिकैंटेशन की प्रक्रिया में अवसादित पदार्थों को छेड़े बिना ऊपर से द्रव को किसी दूसरे पात्र में डाल लेते हैं। ऊपर से क्या करते हैं दोस्तों, द्रव को दूसरे पात्र में डाल लेते हैं। जब अवसाद मतलब मिट्टी और रेत क्या हो जाता है, नीचे बैठ जाता है, तो जो ऊपर क्या होता है, साफ साफ द्रव रहता है, तो उसको क्या करते हैं, दूसरे बर्तन में, दूसरे पात्र में डाल लिया जाता है। अब वाष्पन और संघनन क्या है दोस्तों, तो वाष्पन क्या है, जल के वाष्प में बदलने की प्रक्रिया को, पानी क्या होता है, जब भाप के रूप में बदल जाता है तो इस प्रक्रिया को क्या कहते हैं, वाष्पन कहते हैं। और संघनन क्या है, जल वाष्प के जल में बदलने की क्रिया, और यही जल वाष्प क्या होता है, जब फिर से जल में बदल जाता है तो इस प्रक्रिया को क्या कहते हैं, संघनन कहते हैं। तो वाष्पन क्या हो गया, जल का वाष्प के रूप में परिवर्तन, और संघनन क्या होगा, जल वाष्प का जल के रूप में परिवर्तन क्या हो जाएगा, संघनन कहलाएगा।
तो नाम से ही स्पष्ट है ना, वाष्पन मतलब जल का वाष्प में बदलना, संघनन वाष्प का क्या होगा, ठंडा होकर के जल में परिवर्तित होने की प्रक्रिया क्या कहलाएगी, संघनन कहलाएगी, कंडेंसेशन कहलाएगी। तो किसी भी घुलनशील ठोस को जल से अलग करने के लिए वाष्पन और संघनन की विधि का प्रयोग होता है। जैसे नमक के घोल से नमक प्राप्त करने के लिए इस विधि का इस्तेमाल होता है। नमक के घोल से क्या करते हैं, नमक प्राप्त करने के लिए इस विधि का इस्तेमाल करते हैं। वाष्पन और संघनन की प्रक्रिया द्वारा ही समुद्र के पानी से नमक बनाते हैं। वाष्पन और संघनन की प्रक्रिया के द्वारा ही क्या करते हैं, समुद्र के पानी से नमक बनाया जाता है। तो नमक किस प्रक्रिया द्वारा बनाया जाता है, तो वाष्पन और संघनन की प्रक्रिया द्वारा। सांद्र विलयन क्या है, तनु विलयन क्या है, ये भी देख लेते हैं। तो जब किसी विलयन में और अधिक विलयन नहीं मिलाया जा सकता है तो ऐसे विलयन को सांद्र विलयन कहते हैं। तो जब किसी विलयन में क्या कर सकते हैं, विलेय की और अधिक मात्रा नहीं मिला मिला सकते हैं तो ऐसे विलयन को क्या कहते हैं, सांद्र विलयन कहते हैं। लेकिन यदि किसी विलयन में और अधिक विलेय मिलाया जा सकता है तो ऐसे विलयन को तनु विलयन कहते हैं। यदि क्या होता है, किसी विलयन में और अधिक विलेय की मात्रा को क्या कर सकते हैं, मिला सकते हैं, तो ऐसे विलयन को क्या कहेंगे, तनु विलयन कहेंगे। आगे है हमारे चारों ओर के परिवर्तन, चैप्टर नंबर सिक्स, हमारे चारों ओर के परिवर्तन। देखते हैं क्या सीखेंगे। परिवर्तन के प्रकार सीखेंगे, उत्क्रमणीय परिवर्तन, अनुत्क्रमणीय परिवर्तन, भौतिक रासायनिक परिवर्तन, परिवर्तन के कारक, बल और बल तथा उष्मा। तो परिवर्तन के प्रकार उत्क्रमणीय, अनुत्क्रमणीय, भौतिक रासायनिक परिवर्तन, परिवर्तन के कारक जैसे बल और उष्मा। भौतिक परिवर्तन के प्रकार क्या हैं, बहुत परिवर्तन के प्रकार क्या हैं, दो प्रकार के हैं, उत्क्रमणीय, अनुत्क्रमणीय। उत्क्रमणीय मतलब ऐसा परिवर्तन जिसको निकट भविष्य में क्या फिर से किया जा सके, अनुत्क्रमणीय ऐसा परिवर्तन जिसको निकट भविष्य में फिर से न कर सके। तो उत्क्रमणीय परिवर्तन जब किसी परिवर्तन को उल्टा किया जा सकता हो, उत्क्रमणीय नाम से ही समझ में आ रहा है कि जब किसी परिवर्तन को उल्टा किया जा सकता है या उत्क्रमित किया जा सकता है तो इसे उत्क्रमणीय परिवर्तन कहते हैं। तो उदाहरण, बर्फ का पिघलना, कागज का मोड़, कागज को मोड़ना, पानी से भाप बनाना। जैसे बर्फ अगर पिघल गई तो उस पिघले हुए पानी से फिर से बर्फ बना सकते हैं, तो ये क्या हो जाएगा, उत्क्रम उत्क्रमित हो जाएगा। कागज मोड़ सकते हैं तो उसको खोल भी देंगे, है ना, पानी से भाप बनेगी, भाप को ठंडा कर देंगे तो फिर से पानी बन जाएगा। तो इस तरह से ये क्या हो जाएगा, उत्क्रमणीय परिवर्तन है। तो इस तरह के परिवर्तन के कारक को हटा लेने से परिवर्तन को उत्क्रमित किया जा सकता है। तो इस तरह के परिवर्तन, इस तरह के परिवर्तन के जो कारक होते हैं, फैक्टर जो होते हैं, है ना, उनको अगर हटा लेते हैं तो परिवर्तन को क्या कर सकते हैं, उत्क्रमित कर सकते हैं, फिर से प्राप्त कर सकते हैं। अनुत्क्रमणीय परिवर्तन जब किसी परिवर्तन को उल्टा नहीं किया जा सकता है या उत्क्रमित नहीं किया जा सकता है तो उसे अनुत्क्रमणीय परिवर्तन कहते हैं। तो उसको क्या कहते हैं, अनुत्क्रमणीय परिवर्तन कहते हैं। अनुत्क्रमणीय परिवर्तन मतलब क्या है कि उल्टा नहीं किया जा सकता है, उत्क्रमित नहीं किया जा सकता है, उसको क्या कहेंगे, अनुत्क्रमणीय कहते हैं। भोजन पकना, है ना, पके हुए भोजन से फिर से क्या है, कच्चा भोजन नहीं बन सकता। इसी सजीव में वृद्धि, अगर कोई सजीव एक बार क्या हुआ, वृद्धि हो गया तो फिर वो फिर से पुरानी अवस्था में नहीं आएगा, है ना। मोमबत्ती जल गई तो फिर से वो मोमबत्ती प्राप्त नहीं होगी, तो अनुत्क्रमणीय है। परिवर्तन के प्रकार दो क्या हैं? भौतिक परिवर्तन, रासायनिक परिवर्तन। तो भौतिक परिवर्तन क्या है, रासायनिक परिवर्तन क्या है? तो भौतिक परिवर्तन क्या है? जिस परिवर्तन के बाद किसी नए पदार्थ का निर्माण न हो, जिस परिवर्तन के बाद किसी नए पदार्थ का निर्माण न हो उसे भौतिक परिवर्तन कहते हैं। कोई नया पदार्थ न बने, है ना, तो उस परिवर्तन को क्या कहेंगे? भौतिक परिवर्तन कहते हैं। ज्यादातर भौतिक परिवर्तन को उत्क्रमित किया जा सकता है। अधिकतर जो भौतिक परिवर्तन है उनको क्या कर सकते हैं? उत्क्रमित कर सकते हैं। उदाहरण के लिए बर्फ का पिघलना, गुब्बारे का फूलना आदि क्या है? भौतिक परिवर्तन है। अब जब बर्फ पिघलती है तो इससे किसी भी नए पदार्थ का निर्माण नहीं होता। जब बर्फ पिघलती है तो इससे क्या होता है? किसी भी नए पदार्थ का निर्माण नहीं होता है। बर्फ में भी पानी के ही अणु होते हैं और तरल पानी में वही अणु होते हैं, और तरल पानी में भी क्या होता है? वही अणु होते हैं। तो जब आप कागज को मोड़कर नाव बनाते हैं तो आप किसी नए पदार्थ का निर्माण नहीं होता। जब आप कागज को मोड़कर नाव बनाते हैं तो किसी नए पदार्थ का निर्माण नहीं होता है। किसी नए पदार्थ का क्या होता है? निर्माण नहीं होता है। तो जिस परिवर्तन के बाद किसी नए पदार्थ का निर्माण होता है, जिस परिवर्तन के बाद किसी नए पदार्थ का निर्माण होता है उसे रासायनिक परिवर्तन कहते हैं। ज्यादातर रासायनिक परिवर्तन उत्क्रमित नहीं किए जा सकते। ज्यादातर क्या है? रासायनिक परिवर्तन को उत्क्रमित नहीं कर सकते हैं। मोमबत्ती का जलना, लोहे में जंग लगना, भोजन का पकना, ये क्या है? रासायनिक परिवर्तन है। तो जब भी किसी पदार्थ का दहन होता है तो इस तो इससे उस पदार्थ के ऑक्साइड बनते हैं। जब भी किसी पदार्थ का क्या होता है? दहन होता है तो उससे उस पदार्थ के ऑक्साइड बनते हैं, यानी नया पदार्थ बनता है। भोजन को पकाने पर भी नए पदार्थों का निर्माण होता है। भोजन को जब पकाते हैं तब भी क्या होता है? नए पदार्थ का निर्माण होता है। तो लोहे में लगा हुआ जंग लोहे का ऑक्साइड होता है। लोहे में जब जो जंग लगा रहता है वो क्या होता है? लोहे का ऑक्साइड होता है। यानी जंग लगने पर नया पदार्थ बनता है। जंग लगने पर क्या होता है? नया पदार्थ बनता है। अब परिवर्तन के कारक क्या हैं, है ना, सभी प्रकार के जो परिवर्तन हो रहे हैं उसके क्या है, फैक्टर क्या है, कारक क्या है? तो बल हो गया और उष्मा हो गई, दो कारक, बल और उष्मा दो कारक हैं। तो बल क्या है? बल के कारण कई पदार्थों में परिवर्तन होता है। जब कोई लोहार क्या करता है, जब कोई लोहार लोहे पर हथौड़ी से प्रहार करता है, लोहे पर क्या करता है, हथौड़ी से प्रहार करता है, तो वह लोहे की आकृति को बदल देता है। तो वो क्या करता है? लोहे की आकृति को बदल देता है। वो क्या करता है? लोहे की आकृति को क्या करता है दोस्तों? बदल देता है।